हेलो बेटा, कैसे हो? स्वागत है PW के प्लेटफॉर्म में। मैं हूं अस्मिता कानेकर और हमारी यूट्यूब की जो कम्युनिटी है वहाँ पे हमने एक पोस्ट की थी कि भैया reproduction in lower and higher plant, इस लेसन में से हमने तीन टॉपिक्स आपको दिए थे, तीन टॉपिक्स की चॉइस दी थी और उन ये तीन जो टॉपिक्स थे वो थे, पहला हमारा गैमेटोजेनेसिस, सेकंड टॉपिक जो था that was embryo development in plant and तीसरा टॉपिक था एपोमिक्सिस एंड पॉलीएम्ब्रियोनी। इन तीन टॉपिक्स में से आपको टॉपिक कौन सा डिफिकल्ट लगता है अंडरस्टैंडिंग में, उस टॉपिक का एक्सप्लेनेशन लेके हम आज आपके लिए आए हैं। वो पोस्ट एक्चुअली डाली थी, वहाँ उसके ऊपर पोल लिया था, जिस टॉपिक को हाईएस्ट वोट मिलेंगे वो टॉपिक हम यहाँ पे एक्सप्लेन करेंगे, दैट वाज डिसाइडेड, है ना। तो सबसे ज़्यादा वोट भैया यही अपना टॉपिक लेके गया, तो आज हमको इस टॉपिक के साथ आना पड़ा, है ना। तो यहाँ देखो, अब ये आई कैन अंडरस्टैंड टॉपिक टॉपिक जो है ये थोड़ा सा डिफिकल्टी लगता है, है ना, क्योंकि इतनी ख़राब ख़राब सी डायग्राम दे रखी है ना, मतलब यहाँ तक तो चीज़ें हमको समझ में आती है कि भैया प्लांट्स जो है, प्लांट्स ने क्या किए, गैमेट्स प्रोड्यूस किए, है ना। गॅमेटोजेनेसिस झालं, मेल गॅमेट आणि फिमेल गॅमेट जे दोन्ही हॅप्लॉइड आहे, हॅप्लॉइड मेल आणि फिमेल गॅमेट जे आहेत या दोघांचं पण काय झालं, फ्युजन झालं आणि ॲज अ रिझल्ट काय झालं, एक आपला झायगोट प्रोड्यूस होतो, करेक्ट. झायगोट जो आहे, झायगोट पुढे जाऊन कशामध्ये डेव्हलप होतोय, एम्ब्रिओमध्ये डेव्हलप होतो, है ना. आणि या एम्ब्रिओपासूनच नंतर काय होतं, आपला न्यू प्लांट जो आहे हा प्रोड्यूस होतो, है ना. So this is the normal process. असं लिहायला अगदी सोपं वाटतं, है ना. पुस्तकामध्ये आपल्याला थोड्या एक्स्ट्रा डिटेलमध्ये ही प्रोसेस एक्सप्लेन केली आहे, है ना. आता हा ही जी एक्स्ट्रा डिटेल प्रोसेस आहे त्याच्या डायग्राम बघूनच डोक्याला वैताग येतो, म्हणजे आपल्याला जशी ही डायग्राम दिली आहे, है ना. This is the development of embryo in dicot plant. मोनोकॉटमधली पण डायग्राम काय अशी खूप सुंदर नाही आहे, ती पण डोक्याला वैतागच आणणारी आहे, है ना. तर आता ही नेमकी embryo development कशी होते समजायला याला आपण, म्हणजे याला या टॉपिकला आपण कसं काय सोपं करू शकतो तेवढं बघूयात. तर आपण काय बघितलं, फर्टिलायझेशन झालं मेल अँड फिमेल गॅमेट्सचं, है ना. Once this fertilization is done, syngamy ज्याला आपण म्हणतो, syngamy is done, zygote produce झाला. हा जो झायगोट आहे it is a single cell structure, single cell diploid structure, है ना. आता हे सिंगल सेल झायगोटचं जे स्ट्रक्चर आहे, गेलं बाबा आपली diagram, yes this one. Imagine आपल्याकडे काय आहे ना, we have a single cell zygote. आता हा जो झायगोट आहे इनिशियली काय होतं, याच्यामध्ये डिव्हिजन होतं, है ना. एक सेल जी आहे ही दोन सेल्समध्ये डिवाइड होते. आता ह्या ज्या दोन सेल्स आहेत त्या दोन सेल्सला ही टू सेल स्टेज जी आहे त्या टू सेल स्टेजला आपण म्हणतो प्रो embryo. Embryo बनायच्या आधीची स्टेज जी आहे that is pro embryo stage. Pro embryo is a two cell stage, ठीक आहे. आता ह्या ज्या दोन सेल्स इथे बनल्या आहेत त्या दोन सेल्स कुठल्या, तर वरची जी सेल आहे याला आपण म्हणतो एम्ब्रिओनल शियल सेल आणि दुसरी खालची जी सेल आहे याला आपण म्हणतो सस्पेन्सर सेल.
है ना. तो दोन सेल्स बनल्या, ठीक आहे बाबा. आता या दोन सेल्सपैकी खालची जी सेल आहे, पहिले सस्पेन्सरबद्दल बोलून घेऊया, एम्ब्रिओनल इनिशियलबद्दल पण बोलू. तर इमॅजिन करा ही वरची सेल सध्यासाठी हिला थोड्या वेळासाठी साईडलाईन करू, पहिले खालच्या सेलबद्दल बोलूया. काय होतं ही जी सस्पेन्सर इनिशियल सेल आहे या सस्पेन्सर सेलमध्ये काय होतं, सेल डिव्हिजन सुरू सुरू होतं ना. And this suspensor cell it divides and it produces approximately six to ten cells. छः से दस सेल ये क्या करेगी, बना लेगी ना. सबसे लास्ट वाली जो सेल है ये थोड़ी सी बड़ी बन जाती है, बड़ी सी सेल है. ये ऐसा जो है स्ट्रक्चर ये किसने बनाया भाई, ये सस्पेंसर इनिशियल ने बनाया, वो नीचे वाली सेल ने, है ना. इसमें डिवीजन हुआ और ऐसी सेल्स अपनी बनती गई. अब इन सेल्स से ये जो six to six to ten cell called sorry six to ten cell suspensor जो है ना, इसमें सबसे नीचे वाली जो सेल है, है ना, वो ही हम बोल रहे हैं फर्स्ट वाली जो सेल है, नीचे वाली, या फिर this first cell is called haustorium, और ऊपर वाली ये जो सेल है वो ही हम नाम देते हैं हाइपोफाइसिस, है ना. ऐसी ये अपनी सेल्स हो गई. अच्छा, अब याद रखिए ये जो हाइपोफाइसिस है ना, ये आगे जाके हमारे embryo development में हेल्प करता है. कैसे हेल्प करेगा? So this hypophysis cell helps in development of radicle, थोड़ा पार्ट जो है रेडिकल का वो बनाने में हेल्प करता है, और तो साथ ही साथ ये क्या करता है, रूट कैप बनाने में भी हेल्प कर रहा है, है ना. रेडिकल से ही हमारा क्या डेवलप होता है, रूट डेवलप होता है ना. तो रूट के ऊपर की जो रूट कैप है, root cap is produced by this hypophysis. ठीक है, यहाँ तक कहानी सेट है. फिर देखो इधर ऊपर वाली एम्ब्रियोनल इनिशियल की बात करते हैं. अब ये नीचे वाले को थोड़ी देर के लिए अपन साइड लाइन कर देंगे, है ना. ये ऐसी नीचे वाली अपनी सेल थी, तो ऊपर अब अपना फोकस नहीं रहेगा. अब ऊपर वाली जो अपनी एम्ब्रियोनल इनिशियल सेल थी, है ना, एम्ब्रियोनल इनिशियल के साथ में क्या हो रहा है भैया, तो ऊपर वाला जो एम्ब्रियोनल इनिशियल सेल है it undergoes three mitotic division. ठीक है, अब तीन बार अगर माइटोसिस हुआ, पहले कितनी थी, एक ही सेल थी, एक सेल ने डिवाइड किया दो बनी, दूसरी बार डिवाइड किया दो से चार बनी, तीसरी बार डिवाइड किया चार से आठ सेल बन गई. तो ये जो हमारी एम्ब्रियोनल इनिशियल सेल है, है ना, ये क्या करती है, इट अंडरगोज माइटोसिस. कितने बार भाई, तीन बार इसने क्या किया, माइटोसिस किया. एंड एज ए रिजल्ट हमको आठ सेल वाला एक स्ट्रक्चर मिल जाता है जिसको हम बोलते हैं ऑक्टेंट, है ना. ऑक्टेंट को यहाँ अपन ये ड्रॉ कर लेते हैं, ये देखो दो चार, ऐसी चार, और इनके पीछे तो और चार सेल, तो ऐसी टोटल मिलके क्या है, आठ सेल जो है अपने पास में आ जाती है, है ना. इसीलिए हमने इस स्टेज को क्या नाम दिया, ये रिप्रेजेंट कर रही है हमारी ऑक्टेंट स्टेज. करेक्ट है, ठीक है. अब देखो ये जो आठ सेल है, ये आठ सेल में हमको क्या नज़र आता है, नीचे में चार सेल है, ऊपर में चार सेल है. अब ये नीचे वाली जो चार सेल्स होती है, लोअर टीयर जो है ऑक्टेंट का, ये जो लोअर वाली जो सेल्स है ये क्या कर रही है, ये आगे जाके बनाती है हाइपोकॉटिल एंड रेडिकल, ठीक है। इन्होंने हाइपोकॉटिल एंड रेडिकल बनाया। और तो और ऊपर वाली अब ये जो चार सेल है ना, ये ऊपर वाली चार सेल क्या करेंगी भैया, they will produce plumule and cotyledon. Plumule क्या करता है, शूट बनाता है ना, और कॉटिलिडॉन का काम क्या है, कॉटिलिडॉन हमारे सीड में फूड मटेरियल को स्टोर करके रखता है। Cotyledons are considered as first embryonal leaves, है ना, जिसमें फूड मटेरियल स्टोर होता है। अब जब कॉटिलिडॉन का खाना जो फूड खत्म हो जाए तब कॉटिलिडॉन क्या करते हैं, फर्स्ट फोटोसिंथेटिक लीव्स भी बना देते हैं, करेक्ट। तो ये ऐसे कॉटिलिडॉन एंड प्लूमिल का पार्ट बनाने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, upper four cells of this octant, correct है, ठीक है भैया। और तो और वही वो कॉटिलिडॉन वाला जो शेप है ना अपर टीयर का, मतलब ये देखो हमको सेल का ये पूरा डेवलपमेंट एग्जैक्टली कैसे दिख रहा है। यहाँ देखो हमने क्या समझाया अभी तक, पहले एक सेल थी, एक से दो बनी, ये जो नीचे वाली जो सेल्स है दे अंडरगो डिवीजन, सस्पेंसर बना दिया इन्होंने, है ना। ऊपर वाली जो सेल थी ये थी हमारी ऑक्टेंट की सेल, ऑक्टेंट की जो सेल है, है ना, दे अंडरगो डिवीजन, डिवीजन में गई, फिर इन्होंने क्या किया देखो ये ऐसा एक शेप बना दिया, इसको हम कौन सा एम्ब्रियो बोलते हैं, this is heart shaped embryo. Heart shaped embryo वाली जो स्टेज है, यहाँ देखो ये मेरे ख्याल से ए बी सी डी, मतलब ये यहाँ पे इन्होंने हमको ना ये छोटा सा एम्ब्रियो बताया, इन्होंने ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं, मैं बोला तुमको ढूंढना है तो ढूंढ लो इसको अगर दिख रहा होगा तो। देखो दिख रहा है क्या हमको, ये अपनी ऑक्टेंट सेल के नीचे में सस्पेंसर है ना। सस्पेंसर जनरली क्या करता है, अपने एम्ब्रियो को अंदर के साइड में, यहाँ पूरा अपना क्या होता है एंडोस्पर्म होता है, तो एंडोस्पर्म के साइड में अपने एम्ब्रियो को धकेलने का काम होता है बेसिकली सस्पेंसर का। तो ऐसा ये अपना एम्ब्रियो डेवलप हो रहा है ओव्यूल के अंदर, है ना। This is the complete structure is of ovule, अंदर में है ये embryo sac, embryo sac के अंदर हमारा एम्ब्रियो, करेक्ट। तो नीचे वाली सस्पेंसर, ऊपर, ऊपर वाला एम्ब्रियो, यही एम्ब्रियो जो है ये ऑक्टेंट एम्ब्रियो का जो स्टेज हमको दिखा है ना, ये डेवलप होता है ऐसे शेप में। हार्ट शेप नज़र आ रहा है हमको, ठीक है, हार्ट शेप नज़र आ रहा है, ठीक है। हार्ट वाला जो शेप है आगे जाके, ये देखो यहाँ पे ये और खिचड़ी पका दी इन्होंने, बाद में जाके देखो क्या हो रहा है, यही जो सेल्स है ना ये थोड़ी सी और डेवलप होती है ऐसे, और अब ये जो डेवलप्ड सेल है या फिर वो जो स्टेज है उसको एक्चुअली बोला जाता है horse shoe shaped structure. And then यही, यही वाले जो पार्ट है ये और और डेवलप होते जाएंगे और ये ऐसे स्ट्रक्चर बना देते हैं। ये जो स्ट्रक्चर्स है यही तो रिप्रेजेंट कर रहे हैं भैया हमारे कॉटिलिडॉन्स को। कितने कॉटिलिडॉन दिख रहे हैं भाई, एक कॉटिलिडॉन और ये दूसरा कॉटिलिडॉन है ना। तो ये वाला जो एम्ब्रियो का डेवलपमेंट है इसका डेवलपमेंट हुआ, डाइकॉट का डेवलपमेंट है ना ये, क्योंकि डाइकॉट में दो कॉटिलिडॉन प्रेजेंट होते हैं, करेक्ट। तो ऐसे हमको क्या करना है ना कि ट्री डायग्राम के फॉर्म में चीज़ें याद रखो, बिल्कुल आसान हो जाएगी, वरना एक एक करके अगर याद करने जाओगे ना ये दिमाग के दही ही बना देगा हमारी, है ना। तो ऐसी डाइकॉट एम्ब्रियो के डेवलपमेंट, मोनोकॉट की भी डेवलपमेंट ऑलमोस्ट ऐसी ही होती है इस वाले स्टेज तक, ठीक है। यहाँ तक मोनोकॉट के डेवलपमेंट ऑलमोस्ट सेम है, बस डिफिकल्ट, डिफिकल्टी नहीं, बस चीज़ें चेंज कहाँ, देखो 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 ऑक्टेंट स्टेज जो है, है ना, ऑक्टेंट वाली स्टेज ये अपना सस्पेंस है, ठीक है, ऑक्टेंट वाली स्टेज तक चीज़ें सेम चलती है, है ना। उसके बाद में ये ऐसा थोड़ा सा ग्लोबुलर सा एम्ब्रियो फॉर्म हुआ, ग्लोबुलर के बाद में यहाँ पे ऐसा हार्ट शेप फॉर्म नहीं हुआ, क्योंकि हार्ट शेप फॉर्म होता तो यही आगे जाके ऐसे क्या करते ना, दो कॉटिलिडॉन, अरे यही वाला शेप क्या करता आगे जाके ऐसे दो कॉटिलिडॉन्स बना देता है ना। हमको दो कॉटिलिडॉन्स नहीं चाहिए ना, हम मोनोकॉट की बात कर रहे हैं। तो भाई मोनोकॉट में दो cot, instead of two cotyledon only a single cotyledon is developed, है ना। ये जो सिंगल कॉटिलिडॉन मोनोकॉट्स में डेवलप होता है उसको ही हम नाम देते हैं स्क्यूटेलम, है ना, त्यालाच आपण स्क्युटेलम म्हणतो, करेक्ट। प्ल्युमेल आणि रॅडिकल तर डेव्हलप होतच आहे, प्ल्युमेलपासनं शूट बनेल, रॅडिकलपासनं रूट बनेल, है ना। तो almost every other thing is similar, फक्त जेव्हा आपण डायकॉटबद्दल बोलतोय, करेक्ट, डायकॉटमध्ये आपल्याला काय दिसलं, झायगोट ना. झायगोट नंतर कुठली स्टेज आली आपली, प्रो एम्ब्रियो. प्रो एम्ब्रियो जो आहे याच्यापासनं आपल्याला कुठली स्टेज दिसली नंतर, ऑक्टेंट. ऑक्टेंट नंतर स्टेज येते ग्लोब्युलर. ग्लोब्युलर नंतर जी स्टेज आहे ती येते आपली हार्ट शेप्ड, आणि हार्ट शेप्ड एम्ब्रियो जो आहे हा पुढे जाऊन काय करतो, हॉर्स शेप्ड एम्ब्रियो जो आहे हा बनवतो, correct. This is the development of embryo in dicot. मोनोकॉटची डेव्हलपमेंट कुठपर्यंत सिमिलर आहे, या स्टेज, है ना. नंतर मोनोकॉट्समध्ये थोडासा बदल येतो, है ना. मोनोकॉटमध्ये काय होतं, फक्त एकच सिंगल कॉटिलिडॉन डेव्हलप होतो ज्याला आपण म्हणतो स्क्युटेलम, जेव्हा की डायकॉट्समध्ये काय दोन डिफरंट कॉटिलिडॉन्स डेव्हलप होतात, है ना. तर असा आपला छोटासा टॉपिक होता embryo development चा. आय होप तुम्हाला समजला असेल. तर, आ, आणि जर का, का कुठला पॉईंट नसेल समजला तर तसं पण आम्हाला सा-, सांगा, है ना, सो that आपण काय करू त्याला आणखी व्यवस्थित एक्सप्लेन करू शकू. आता याच्यानंतर पुढल्या पण असे ज्या जे काही आपले बारावीचे लेसन्स आहेत त्या लेसन्समधले जे काही डिफिकल्ट टॉपिक्स आहेत, एकतर तुम्ही मला कमेंट सेक्शनमध्ये सुचवू शकता की बाबा नेक्स्ट लेसन जो आहे इनहेरिटन्स अँड व्हेरिएशन, त्या लेसनमध्ये तुम्हाला डिफिकल्ट पॉईंट कुठला वाटतोय. मग आपण काय करू, कम्युनिटीमध्ये जे पॉप्युलर टॉपिक्स आहेत ना ते टॉपिक्स घालूयात आणि त्याच्यापैकी सगळ्यात जास्ती वोट्स ज्या टॉपिकला मिळाले त्या टॉपिकला आपण एक्सप्लेन करूया, है ना. तर असेच आपले छोटे छोटेसे व्हिडिओ घेऊन आम्ही येत राहू. तोपर्यंत thank you and all the best.